तीन दिन पानी में उबाल कर पीलो, सो साल तक हडियों की कमजोरी, शुगर, कॉलेस्टोल, मोटापा, पेट के रोग और दिल की बिमारियां आपको कभी नहीं होंगी नमस्कार दोसों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वावत हैं दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे नुस्खी के बारे में बताएंगे, जिसका यदि आप परियोग कर लेते हैं, तो इसके परियोग से दोस्तों, आपकी हडियां बिल्कुल मजबूत बन जाएंगी आपका शुगर कंट्रोल में रहेगा, कॉलेस्टोल आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, आपको पेट के रोग, जैसे की कब्ज, एसिडिटी, पेट में जलन, सुजन, ये सब नहीं होंगे दोस्तों, जॉइंट पेन आप सही करना चाहते हैं, आपको जोडो का दर्द है, आप रहत पाना चाहते हैं, तो आप इस ओशदी का सेवन जिरूर करें दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे काड़े के बारे में बताएंगे, जिसका परियोग करके आप अपने शिरीर को बिलकुल स्वस्त बना सकते हैं दोस्तों, काड़ा बनाने की विदी हम आपको बाद में बताएंगे, पहले हम इसके फायदे आपको बता देते हैं दोस्तों जिन लोगों की हडिया कमजोर है या थोड़े से काम के बाद ही उनको joint pain शुरू हो जाता है या उनको शुगर की बिमारी है या मोटापा अधिक है या दिल की बिमारिया है तो इन सब बिमारियों में इस कारे का परियोग करें काड़ा बनाने के लिए दोस्तों आपको दो चीजों की चूर्ट पड़ेगी पहला मेथी दाना, दूसरा दालचीनी दोस्तों आप इन दोनों चीजों से वाखिफ जरूर होंगे आपको दोस्तों इन दोनों चीजों के फाइदे भी पता होंगे दोस्तों काड़ा बनाने के लिए आपने क्या करना है रात को आपने एक काच की गिलास में एक चमच मेथी भिगो कर रख देना है दोस्तों सुवह उठकर खाली पेट आपने सबसे पहले क्या काम करना है एक पैन लेना है उसमें जो आपने ये मेथी भिगो रखी थी ये डालना है और थोड़ा सा पानी और डालने जैसे कि एक गिलास आप पानी का रखे और ये मेथी जो आपने एक चमच डाले थी इसमें म उबाल देने के बाद दोसो आपका मेथी वाला काड़ा त्यार है आपके सेवन के लिए दोसो इसे या तो आप गरम गरम पीजिए अगर आप जादा गरम नहीं पी सकते तो हलका सा ठंडा कर ले और उसके बाद इसका सेवन करें दोसो सुबह खाली पेट इसका सेवन करना है आपने साथ दिन इसका सेवन करना है वैसे तो फर्क आपको तीन दिन में ही लग जाएगा आपके जोडों का दर्थ सही होने लगेगा आपको और भी विमारियां हैं जो बिल्कुल सही होने लगेंगी आप इनका सेवन करें दोस्तों अब आपको बताते हैं यदि आप इस काड़े का सेवन कर लेते हैं तो आप किन किन बिमारियों से बच सकते हैं दोस्तों यदि आपको किड़नी की पत्री है किड़नी की पत्री से राहत पाना जाते हैं तब आप इसका सेवन जरूर करें क्योंकि मेथी में इतनी शुक्ति होती है जो हमारी किड़नी की पत्री को निकाल देती है तोर दोर कर और पेशाग के जरीए दोस्तों क्योंकि ये मेथी फाइबर से भरपूर होती है तो आपका मेटबिलिजम बहतर बना रहेगा और जिससे क्या होगा आपका वेट यानि आपका जो मुटापा है वो बिल्कुल सही हो जाएगा इसको पीने के बाद क्योंकि इसको पीने से दोसों शरीर में हीट पैदा होती है जिससे वजन घटाने में आपको मदद मिलेगी दोसों यदि आपको सर्दी जुखाम है सर्दी जुखाम में भी आप इसका सेवन कर सकते हैं डाइबटीज में तो ये असरदार ओश्डी है जिन लोगों को डाइबटीज है मुटापा है ये सब कंट्रोल में आ जाएगा इस ओश्डी के सेवन से बालों की ग्रोथ के लिए भी दोसों मेथी बहुत ही फायदे मन है दालचीनी भी फायदे मन है दोनों चीजों को मिला कर जब आप इसका सेवन कर लेते हैं तो ये काफी आपके लिए अच्छी डिंक बन जाएगी जिससे आपका श्रीर स्वस्थ रहेगा आपको यदि होगा और आप अनेक बिमारियों से वैसे ही बचे रहेंगे और दोस्तों डालचीनी में भी अच्छे कंपाउंड होते हैं जो काफी ओश्द्य गुनों से भरपूर होते हैं इसलिए आप इसका सेवन करें दोनों चीजों को आपने एक साथ मिलाना है इसका काड़ा बनाना ह तो आपका जो ब्लड शुगर है वो कंटोल में रहेगा और दोस्तों यदि आपको अच्छी नींद नहीं आती है रात को तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं और दोस्तों यदि जॉइंट पें रहता है कमर में दर्द रहता है बहुत से लेडिज या जैंट्स ऐसे होते है जिन की कमर दर्द करती है क्योंकि सारा दिन उनको बैट कर काम करना पड़ता है या फिर खड़े होकर भी कमर में हमारी दर्द रहता है तो वो दर्द इससे बिलकुल सही हो जाएगा और दर्द सही होने के साथ साथ जो आपकी हडिया है वो भी मजबूत बन जाएंगी और जब हमारी हडिया मजबूत होंगी तो हमारा जो दर्द है वो बिल्कुल सही होने लगेगा, दर्द नहीं रहेगा आपको. तो दोस्तों आपने ये वीडियो देखी, आपको कैसी लगी आप यूज करके जरू देखना इस ओशदी को. दोस्तों ये थी हमारी वीडियो, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, प्लेज हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरू करना, और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकन है उसे भी दबा देना, ताकि आपक वो हमारी आने वली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।